पागत है आप सभी का the next level में और आज से मैं शुरू करने जा रहा हूँ डेली जी के quiz जिसका ये पहला वीडियो है तो चलिए question answer शुरू करते हैं पहला question यहाँ पर हमारे सामने है कि भारत और स्री लंका को जोरने वाले पुल का क्या नाम है तो इसका सही नाम हो जाएगा से सिरलंका गए थे सीता माता को लाने के लिए और ऐसा भी माना जाता है कि इस ब्रीज का निर्मान इस बुल का निर्मान एक लाख पच्चिस हजार साल पहले हुआ था चलिए next question देखेंगे अगला है कि प्रसिद पिचवारम मैंग्रोव वन किस भारतियराज में इस्थित है तो आपको यह ध्यान रखना है पिचवारम मैंग्रोव तो ये तमिलनाडू में स्थित है ठीक है ये जो पिछवारम मैंगरोव वन है ये दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा मैंगरोव वन है तो इसलिए आप इसे याद रखेंगे ये सेकेंड ये सेकेंड बिग है यहां पर ये भी आपको याद रखना है और यहां पर जो है बहु परमानू विखंडन पराधारित है परमानू विखंडन शरिंखला प्रतिकिरिया की प्रतिकिरिया की प्रकिरिया है जिसमें न्यूटन छोटे भागों बिभाजित हो जाते हैं आपको पता होगा कि न्यूटन ही छोटे भागों बिभाजित होता है और यह प्रकिरिया बड अनव संसाधन विकास मंत्राले ने विज्यान परयोजनाओं की फंडिंग के लिए इस्टार्स योजना शुरूई की है तो इसमें एक का अर्थ हो जाएगा एडवांस्ट एक अर्थ क्या हो जाएगा एडवांस्ट ओके देखे मैं इसको आपको पूरा फुल फॉर्म बता द इसकीम फॉर ट्रांसलेशन एंड एडवांस्ट रिसर्च इन साइंस स्टार्स ओके चले नेक्स कोशन देखते हैं प्राचीन भारत में लोगों को कितने वर्गों में विभाजित किया गया था तो सभी को पता है कि चार वर्णुम विभाजित किया गया था कौन कोंसे थे चत्रिया वैस्य ब्रह्मन सुद्र और क्या माना जाता है इसमें कि ब्रह्मा जी के शरीर के विभिन अंगों से इनका जन्म हुआ है जैसे कि मैं आपको ये ब्रह्मा जी में बना देता हूँ ठीक है तो ये देखो तो ये ब्रह्मा जी का सीर है मुख है तो इससे ब्रह्मन निकले थे ठीक है हाथों से निकले थे छत्रिया पेट से निकला था जो वैस्य है और पैरों से निकले थे सुद्र ये आपको याद रखना है चले अगला कोश्चन देखते है नेक्स्ट है कि निमलिखित में से किसे भारत के 27 राज के रूप में सामिल किया गया था भारत में अभी टोटल 29 राज है 27 राज के रूप में किसे सामिल किया गया था 27 राज के रूप में उत्तरा खंड आया था देखिए जारखंड 28 राज है उत्राखंड 27 वा राज है और 36 गड़ जो है वो 26 वा राज है और गोवा जो है ये 25 वा राज है ठीक है और 29 वा राज है तेलंगाना और ये तीनों ही राज जो है ये 2000 में बने थे ठीक है 36 गड़ 26 उत्राखंड सता है जारखंड 28 तेलंगाना 29 और गोवा को मैंने बताया 25 चले एगला क्योश्चन देखेंगे कि इंगलिस चैनल तैर कर पार करने वाली भारतिय महिला कोन है तो ये क्या है इनका नाम है आरती साहा आरती साहा चले नेक्स क्योश्चन देखते हैं 25 जनवरी को प्रतिवर्स मनाया जाता है ठीक है ये जो है नेशनल वोटर्स डे इंगलिस में इसे कहते हैं ये 25 जनवरी 1950 को अस्थापित इसका किया गया था और तब ही से ये मनाया जा रहा है दोस्तों इस जो मैं वीडियो सिरीज आपके सामने ला रहा हूं तो इसमें कित तो ये मुझे आप कह सकते हैं और आप मुझे इसमें टॉपिक भी सजेस्ट कर सकते हैं कि मुझे किन-किन टॉपिक्स पे वीडियो लाने चाहिए अगला कोशन देखेंगे कि आम तोर पर भारी जल का उप्योग ज्यादातर किसमें किया जाता है तो इसका जो सही आंसर हो यह सबंग निर्षांग सब्सक्राई काको इसरी कि दो ждते हैं है जलतीक् SAP ठीक है? तो ये दोनों,इसका सही आंसर हो जाएगा, और देखिए परमानु रियक्टर में जो भारी जलका करता हैं, मन्दक के रूप में करता हैं । यहीं पर क्या है, मन्दक के रूप में करता है ने कि न्यूट्रों को यह나, यह जादा विघंडित नौ जाएगा तो वो क्या हो ज़िस्फोट होगा जिससे हम परमानु बम फटता है उसा इस्थिती होगा इसलिए हम क्या करते हैं भारियल का परियोग जो की निट्रॉंस को कंट्रोल में रखता है अगला कोशन देखते हैं कि निमलेखित पारिस्थितिकी तंत्र में किसका जैव इंधन सब से उच्छ है उसका सही अंसर हो जाएगा वन पारिस्थितिकी तंत्र वन पारिस्थितिकी तंत्र का जो है जैव इंधन सबसे उच्छ माना जाता है अगला प्रश्न कि एक इंधन का पूरा दहन कौन सी गैस उत्पन करता है यह अधूरा है पूरा नहीं अधूरा अगर एक इंधन है ये जल रहा है और ये पूरा नहीं जला तो ये कौन सी गैस उत्पन करेगा तो ये जो है करता है कार्बन मोनो ऑक्साइड कार्बन मोनो ऑक्साइड जब भी कुछ जल रहा हो तो कार्बन डियक्साइड तो उत्पन होता ही है ठीक है लेकिन अगर कुछ जलते हुए ह देखते हैं बिहार के मधुबनी चित्रकला को क्या कहा जाता है यह question जो है आपके group D का पूछा हुआ question है ठीक है तो मैं यहाँ पे ज्यादा तर question आपके exam के पूछे हुए question है तो मधुबनी चित्रकला जो है अभी बहुत चर्चा में चल रहा है यह मिथिला चित्रकला से संबंदित है अगला प्रसन देखते हैं कि वर्तमान में भारत के केंद्रिय कृष्वी मंत्री कौन है अभी तो elections चल रहे हैं तो election के बाद उम्मीद है कि आपको यह question का answer बदल है ठीक है यह आपको याद रखना है पहले पहले यह अल्प संख्यक मामले में थी सुरेश परभू commerce मिनिस्टर है वानी जी मंत्राल है और अरुण जेटली तो सभी को पता है कि यह finance मिनिस्टर है वित्त मंत्री अगला question है कि धनवंतरी पुरसकार किस छेत्र में दिया जात है और यह इसके आखरिम विजयता थे डॉक्टर नागेस्वर रेड़ी चलिए next question देखते है कि influenza कि कारण होने वाला रोग है influenza कि कारण होने वाला रोग है तो influenza virus के वजह से होता है influenza जो है यह virus के वजह से होता है वहीं जिवानू के कारण से आपको TB हो जाता है आपको पता ह या बहुत से लोग मरेजिया में confused रहते हैं इसलिए मैं यहाँ पर बता दे रहा हूँ बाकि दाद खाज खुजली जो होता है वो कवक के कारण होता है चले next question देखते हैं कि global wind सिखर सम्मेलन 2018 के पहले संसकरन की मेजबानी कि सहर ने की तो यह पहली बार 2018 में हुआ था तो इसकी मेजबानी जो है हैंबर्ग ने किया था ठीक है यह जो global wind सिखर सम्मेलन है इसका पहला संसकरन जो है यह पचीस से 28 सितंबर के बीच में जर्मनी के हैंबर्ग में किया गया ठीक है और यह किसलिए किया गया तो यह पवन उर्जा बनाने के लिए नवीन और प्रद्यो कि का इस्तमाल करके करना है और इसमें लक्ष रखा गया है कि 33 गीगावाट 33 गीगावाट बिजली जो है वो पवन उर्जा से उत्पन किया जाए ठीक है और पवन उर्जा के मामले में आपको भारत चीन अमेरिका जर्मनी के बाद जो है यह चोथे नमर पे आता है यह भी जाता है दुट्यक परदुसक की से जाना जाता है तो ओजोन को most confusing question हो जाएगा यह उजोन ठीक है तो यह आपको ध्यान रखना है और यह तब बनता है जब हाइड्रो कारबन और नाइट्रोजन ओकसाइड सूरज की रौस्थिति में संयोजित होते है यानि कि जब हाइड् यह से गिया तो द्वित्यक हो गया लेकिन पहला परदूसक कौन है तो कार्बन मोनो ऑक्साइड याद रखेंगे आप कार्बन मोनो ऑक्साइड पहला परदूसक है अखला कोश्चन देखते हैं कि मांग के नियम के अनुसार यदि कीमत बढ़ती है तो मांग क्या होती है तो क पर दो नहां पर दो तरह की बेरोजगारी पाई जाती है जो केबल व्यस्ततम अब्धी में होता है यह तो क्या हो गया यह तो आपको के लिए मजदूरों की आवसक्ता पड़ी है तो उस समय मजदूरों को क्या जॉब मिल गया उन्हें नोकरी मिला लेकिन जैसे इधान का सीजन ओफ हुआ अब कटनी नहीं है तो अब सीजन चला गया तो अब उन्हें नोकरी नहीं मिल रही है और यही चीज यहां पर चलते रह तो वहाँ पर उस समय की जितना job generate होता है जितनी नोकरियां generate होती है उतना अभी नहीं हो पाएगा तो ये मौसमी बेरोजगारी हो जाती है और वहीं प्रचन बेरोजगारी क्या है तो यह क्या है यह उन नौकरियों को दरसाता है जहां पर लोग काम तो कर रहे हैं लेकिन उनके जा उनका जो कौसल है उसका परियाप तो यूज नहीं हो पा रहा है जैसे कि अगर मान लो कि आपने MBA किया हुआ है और आप जॉब कर रहे हो किसी चपरासी का तो आपके पास जॉब तो है लेकिन आपकी MBA की डिग्री आपके पास जो इसकिल है उसका कोई यूज नहीं हो रहा है तो MBA और चपरासी आप देख पा रहे हैं वहीं चपरासी का जॉब खराब नहीं है लेकिन जो MBA किया हुआ यूवक है उसके तो कौसल का यूज नहीं हो रहा है तो इसलिए ये प्रच्छन बेरोजगारी में आता और गाउं में ये दोनों ही प्रकार के बेरोजगारियां देख ली जाती है चलिए अगला कोशन देखते हैं कि मेघस्तनीज चंद्रगुप्त मौरी के दरबार में किसका राजदूत बन कराया था तो ये जो है यूनान का राजदूत बन कराया था ठीक है मेघस्तनीज जो है ये चंद्रगुप्त मौरी के दरबार में यूनानी राजदूत बन कराया था ठीक है और इसमें देखिए कोई निस्चित डेट इसू नहीं है ठीक ह और आपको ये भी याद रखना है कि ये चंद्रगुप्त मौरी ही थे जिन्होंने मौरी समराज की अस्थापना की थी ये भी आपको याद रखना है चले एकला कोशन देखते हैं कि डाक टिकट का अविस्कार किस ने किया था तो ये किया था रॉवलेंड हिल रॉवलेंड हिल देखे डाक टिकट क्या होता है कागज का टुकरा होता है जिसे आप अपने टिकट पे कहीं भी चिट्थी आपको भेजनी होती है या कुछ भी भेजने तो उसके उपर कुछ अलग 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 एक रुपए दो रुपए दस रुपए सो रुपए तक के आते हैं और उस पर किसी रख्ती का भी तस्वीर लगा हुआ रहता है तो ये जो है इसको बनाया था रॉवलेंड हिल ने और ये जो है ग्रेट ब्रिटेन में शुरू हुआ था यानिकी युनाइट गिंग्डम में हुआ था एक मई 1840 को ठीक है चलिए अगला कोश्चन देखते है नेक्स्ट है कि मिथेन ग्लोबल वार्मिंग को बढ़ाने में योगदान देती है इसलिए इसे कौन सी गैस कहा जाता है इसलिए इसे क्या हम कहते है ग्रीन हाउस गैसे ठीक है मिथेन को हम ग्रीन हाउस गैसे कहते है चलिए नेक्स्ट कोश्चन देखेंगे कि 2018 प्लेयर ऑफ दे इयर अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया तो एस याई महासंग के द्वारा प्लेयर ऑफ दे इयर बने है मनप्रीत सिंग और यह जो मनप्रीत सिंग है यह भारतिया होकी टीम के कप्तान रहे है 2018 में और इसलिए 2018 में प्लेयर ऑफ दे इयर भी दिया गया है वहीं महिला होकी टीम के लाल रेमिस्यामी इनका नाम याद रखेगा लाल रेमिस्यामी को राइजिंग प्लेयर ऑफ दे इयर का अवार्ड दिया गया है चलिए अगला कोशन देखते है सेविंग ग्लास के रूप में किसका उप्योग किया था सेविंग ग्लास यानि कि जो हजाम की हजामत बनाने वाली जो आपकी दरपन होती है तो उसमें किसका उप्योग अच्छे से किया जाता है तो देखिए मैंने पहले भी आपको बताया है कि वहाँ पर आपको चीजें बड़ी देखनी होती है ताकि आपके दारी ठीक से कटे तो इसलिए हम अवतल दरपन का यूज करते हैं आपको इसका ट्रीक नहीं याद है आप भूल गए है कि कैसे इसको अनलाइज करते है तो आप मुझे कमेंट करेंगे तो मैं आपको एक्स्प्लेइन कर दूँगा अगला कोशन है कि मानव सरीर की सबसे बड़ी हड़ी कौन सी होती है तो बड़ी हड़ी कौन सी होती है फीमर ठीक है अंग्रेजी में हम इसे फीमर कहते है जो की होती है जांग की हड़ी ठीक है फीमर आप हिंदी में भी इसे फीमर ही कहते है लेकिन ये हड़ी होती है जांग की हड़ी अगला कोश्चन देखते हैं को किमेंट कर सकते हैं वीडियो आपको कैसा लगा आप ये भी कमेंट कर के बता सकते हैं अगर वीडियो अच्छा रगा तो लाइक चैनल को सब्सक्राइब कर ले विदा जय हिंद जय भारत